आगे बढ़ते हुए ब्लॉक भगतपुर टांडा के ग्राम उद्मा वाला पहुंची वर्तमान समय में नभी हुसेन इस गाउं के प्रधान है लगवक्त 8000 की आबादी वाली यह ग्राम पंचायत जिला मुख्याले से 45 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित है वहीं ब्लॉक से इ प्राइमरी वा जूनियर हाई स्कूलों में चात्र चात्राओं की कुल संख्या लगबग 246 है जबकि जूनियर वा प्रात्मिक हाई स्कूल भी बेहतर इस्तिती में नजर आते हैं वहीं गाउं में आ रहे सबी तरीके के लाव जैसे विद्वा पैंशन व्रद्धा पैंशन से गाउं के लाभारतिी लावां वित विद्वध होते नजर आए मैं वर्तमान पर धान द्वारा की भी व्यवस्था कर आई गई है जसे गाउं वालों को पानी की समस्या से रूह ना होना पड़े वर्तमान समय पें गाउं में लगबग40 जबकि बिजली की विवस्था के अंतरगरत एक सो साथ बिजली के फोल भी लगाए गए और बिजली निरंतर बनी रहे इसके लिए तीन ट्रांसफर्मर की भी विवस्था की गई है इस गाउं में सोलो लाइट जैसे उप्तरण भी लगे हुए हैं साथ ही इस ग्राम पंचायत दहुँक में ग्राम लों को अभी 35 और हैंड़ पंपों की आवशच्वक्ता है जबकि 15 और जada कि माने की गई है साथ ही वी इसी के साथ Pok उसकी टिम से बपार लगां बहुंहों विक्याव आफ्रयजी रही है जिससे गाउँ का विकास बेपटरी हो चला है उन्होंने सरकार से मान की है कि जल से जल गाउँ में पैसा महया कराएं मैं जरूरी रूप से बननेवाले सभी तरीखे की इमारतों को बनाया जा सके इसमें मुख्य रूप से स्वास्टika Ε нравится राजके इंटर कॉलेज शामिल है। साथ ही गाउं को एक पंचायत धर की भी आवशकता है। ग्रामीडों ने कैमरे से बात करते हुए बताया कि गाउं में पानी की समस्या निरंतर बनी रहती है। साधी नालों का निर्मार भी पूरी तरीके से नहीं हो पाया है। जिससे गाउं में जंजीवन अस्त व्यस्त सा दिखाई देता है। यहां पर जो है पर नियाय पंचायत है। जिसमें की विकास कार रहे है। काफी हुए हैं लेकि फिर गई उसके हिसाब से कम हैं। क्योंकि इतने पैसा नहीं आता। जितने पैसा आजाता है तो खर्च हो जाता है। अभी काम बहुत अदूरे हैं। हमें आवास दिया है परधानों ने। वो बना लिया हमने। जो पास में आया वो बना दिया। क्योंकि ते法